जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली ssc gd 2023-24 की तैयारी करने वाले युवाओं के लिए है। बहुत सारे मेरे छोटे भाई जो तैयारी कर रहे हैं और उन पे इस समय एक कंफ्यूजन बना रहता है। देखिए महीना चल रहा है अक्टूबर, आपके पास में महीना है नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी में तो आपके एग्जाम है ही है, यानी आपके पास में 3 से 4 महीने का समय अब बचता है। अगर आप मोटा मोट समझे तो 4 महीने का समय। तो आपको कैसे तैयारी करना चाहिए? बुक से करनी चाहिए, किसी कोर्स से करनी चाहिए या किसी ऑफलाइन कोचिंग में जाना चाहिए? आपको कैसे तैयारी करनी चाहिए? देखिए इस पे अलग-अलग मत है, साथ ही कौन सी बुक आपके लिए बेस्ट होगी। तो देखिए इनमें से तो तैयारी करनी चाहिए ssc gd की, ssc gd की बहुत ऊपर जाती है, उसके पीछे की ये वैकेंसी अब सब जानता, हर कोई जानता है हिंदुस्तान में, और हर कोई बच्चा इसमें पार्टिसिपेट भी करता है। और आर्मी में अग्निवीर 4 साल की सर्विस होने के कारण भी अब इसमें संख्या बढ़ जाती है फॉर्म भरने वालों की, क्योंकि ये नौकरी 60 साल तक है। ठीक है, इसमें आपको पता अलग-अलग ऑप्शन भी मिलते हैं कि आप किस किस की तैयारी कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि इनमें से किसकी तैयारी, देखिए जो बच्चा खुद से पढ़ सकता है, जिसको लगता है कि हाँ मैं पढ़ सकता हूं घर पे या लाइब्रेरी में, उस बच्चे को ऑनलाइन कोर्स ले लेना चाहिए, ऑनलाइन कोर्स से तैयारी करनी चाहिए। लेकिन हाँ, अक्सर मैंने बच्चों को देखा है वो सिर्फ कोर्स से वीडियो देखते रहते हैं, वीडियो देखते रहते हैं और सोचते हैं अपनी तैयारी मजबूत हो गई है। नहीं, इस गलतफहमी में मत रहना। बुक तो 100% आपके पास में होनी चाहिए, भले ही आप ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं, भले ही ऑफलाइन तैयारी कर रहे हैं, आपके पास में ssc gd के लिए 5 बुक तो होनी चाहिए। ssc gd के लिए Hindi book, math book, reasoning book, GK book और ओल्ड पेपर की बुक, ये 5 बुक होना अनिवार्य है, भले ही आप ऑनलाइन किसी के भी कोर्स से पढ़ रहे हैं। क्यों? आप वीडियो में, जैसे आप वीडियो देखते हैं, वीडियो देखने के बाद में आप जैसे जो जो सब्जेक्ट के वीडियो देखते जाते हैं, आपके मन में होता है ये कोर्स कंप्लीट हो गया। नहीं, कोर्स कंप्लीट आपका नहीं हुआ, आपने वीडियो देखा है, कंप्लीट नहीं हुआ, आपको वो वीडियो याद नहीं हो गया है, उसके विजुअल याद नहीं हो गए। वो याद तब होगा जब आप बुक को अच्छे से पढ़ेंगे। अगर मेरे से पूछोगे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तो वो है बुक। सबसे इंपॉर्टेंट किसी भी तैयारी के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ अगर कोई माध्यम है तो वो है बुक। दूसरा, ऑनलाइन माध्यम से वो बच्चे तैयारी कर सकते हैं जो पहले कहीं तैयारी किए हुए हों, या वो बच्चे जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं उन्हें ऑफलाइन कोचिंग ही करनी चाहिए, उनको ऑफलाइन बैच ही ज्वाइन करने चाहिए। क्यों? क्योंकि जो बच्चे तैयारी किए हैं उनके डाउट थोड़े बहुत सॉल्व हुए रहते हैं। जो बच्चे नए होते हैं उनको एक तो कोर्स का भी ज्यादा नॉलेज नहीं होता, किस प्रकार का पेपर आता है इसका नॉलेज भी नहीं होता। साथ ही ऑनलाइन कोर्स में आपके डाउट सॉल्व कोई नहीं करता। मान लो आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता, आप किससे पूछोगे? ऑफलाइन में तो आप सर से पूछ लोगे, साथ बैठे बच्चे से पूछ लोगे, लेकिन ऑनलाइन में आप ये चीज किससे पूछोगे? किसी से नहीं पूछ पाओगे। इसलिए ध्यान रखना, जो भी बच्चे पहली बार तैयारी कर रहे हैं उनको ऑनलाइन के बजाय ऑफलाइन में तैयारी करनी चाहिए इस समय। अंतिम का जब आपके पास में 1.5 महीने का समय बचे, उस समय आप ऑनलाइन की तरफ जाइए। इस समय आपको पूरा ऑफलाइन की तरफ ही ध्यान देना चाहिए। नए बच्चों को, पुराने बच्चे हैं जो पहले से भर्ती की तैयारी कर चुके हैं वो ऑनलाइन कोर्स से तैयारी कर सकते हैं, बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। साथ ही बुक के लिए लाड लो, अगर ये बुक्स आपके पास में, ये अभी FLIPKART पर तो आउट ऑफ स्टॉक हो गई है, अगर ये बुक आप ssc gd के लिए ले लेते हैं, ssc gd मैथ, रीजनिंग, सामान्य हिंदी, जीके और ओल्ड पेपर की, तो मान के चलिए ssc gd के लिए आपका जो बुक वाला कोटा है वो खत्म है। इन बुक से आप ssc gd पार कर सकते हैं, इनसे बाहर कुछ नहीं रहेगा क्योंकि इनमें ओरिजिनल पेपर 2013 के ऐड किए गए हैं। ठीक है, इन बुक से अगर आप ssc gd की तैयारी करते हैं, ये अभी अमेजन पे आपको अवेलेबल हो जाएगी, FLIPKART पर तो आउट ऑफ स्टॉक हो रखी है, तो आप इनको ले सकते हैं। पांच बुक ये आपके पास में होनी चाहिए। आप इनमें से कोई जो एक बुक है वो इनमें से लेके देख सकते हैं पहले कि उसमें किस प्रकार का मैटर है, आपको अगर पसंद आता है तो वो बुक लीजिए, नहीं तो किसी और ऑथर की ले लीजिए। लेकिन पांच बुक आपके पास में होनी चाहिए, भले आप ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं भले ऑफलाइन, बुक्स तो होनी ही चाहिए। ठीक है, इस समय तैयारी करने का सबसे बढ़िया साधन है कि अगर आप मान लो ऑनलाइन तैयारी करें, वीडियो देखें, जिस जो जो टॉपिक आप वीडियो से क्लियर कर रहे हैं वो वो टॉपिक फिर बुक से क्लियर करिए। जैसे आपने प्रतिशत पढ़ा ऑनलाइन, फिर प्रतिशत आप बुक से, मैथ वाली जो बुक है उससे फिर प्रतिशत चैप्टर कंप्लीट करिए कि आपको कितना समझ में आया। जैसे ही सेम जीके में करिए, सेम हिंदी में, सेम रीजनिंग में करिए। जो टॉपिक आपने पढ़ लिया पहले मोबाइल से, फिर उसका अगर आप ऑफलाइन तैयारी करते हो तो जो सर आपको पढ़ा रहे हो ऑफलाइन में, फिर उसके बाद में आप बुक से प्रैक्टिस करिए। नए बच्चे ऑफलाइन कोचिंग पे ज़्यादा फोकस करें ऑनलाइन की बजाय, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन में जाओगे तो इस बार तो पक्का नंबर नहीं मार पाओगे, अगली बार की मैं बोलता नहीं। क्यों? क्योंकि आपके लिए फर्स्ट साल है, आपके डाउट सोल्व नहीं हो पाएंगे, आप तैयारी कैसे, कौन से क्वेश्चन आते हैं, इन चीज़ों के बारे में आपको ऑफलाइन में बच्चों से ही आपको मोटिवेशन मिल जाता है। और साथ वाला बच्चा है, मान लीजिए वो पहले से तैयारी किया तो आपको गाइड भी कर देता है, सर के अलावा भी ये चीज़ें होती है। तो इन बातों को आपको समझना है लाड। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।